एक लड़के की girlfriend pregnant हो जाती है पर उस लड़के के mother को अच्छा नहीं लगा तो किसी और को hire करती है उस लड़की से प्यार करने के लिए उससे लगता था कि अगर वो लड़की किसी और से प्यार करेगी तो उसके बेटे को छोड़ देगी इसी धीम के साथ आज के हमारी मुवी जमोन जमोन इन 1992 की एक fringe movie आती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बीना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी main character सिल्विया को देखते है वो एक undergarment के factory में काम करती थी आज फादर अगर आए तो उसे घर में मत लेना फादर ने बहुत request कि बस सिल्विया अपने फादर को घर में आने नहीं देती वो गुश्ता हो गए और बाहर की सारी चीज़े फोड ने लग गए थोड़ी देर में मदर घर पर आई वो गहती है कि अगर तुम यहां से नहीं रिखते हैं उसे बात करते करते उसे चक्कर आके लुईस उसके लिए वरीड हो गया पूछता है कि क्या हुआ सिल्विया कहती है कि मैं ब्रेगनंट हूँ वह बहुत ही वरीड थी अब इस बच्चे का क्या किया चाहे उसे लग रहा था शायद वो अबोर्शन कर लेगी पर स्यल्विया हमेशा लोईस के लिए अम्लेट लेकर आती थी वो कहता है मुझे जिंदखी पर यहीं ऑमलेट खाने है सिल्विया ने अपनी मदर को भी कुछ भी नहीं बताया था जब उसे बताती है तो मादर मिसके लिए बहुत वरीड है इस दि दौय कहुं आती है। सिल्विया कहे थी कि उनकी घर पर एक पार्टी है वहाँ पर हम जाएंगे और वही पर लुईस हमें इंट्रोड्यूस कराएगा सब कुछ ठीक हो जाएगा सिल्विया की मदर एक्चॉल में एक सेक्स वर करती है स्टेंजली हमेशा लुईस उसके पास आया करता था आज रात वो फिर से उसके पास आता है कहता है कि मैंने सिल्विया को प्रपोस किया है वो लास्ट टाइम उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था सिल्विया की मदर उस लुइस के फादर से बात करने लग गे तभी सिल्विया लूइस और उसके मदर सिल्विया बहुत है अपसेट हो चुकी थी उसकी मदर उसके पास आये सिल्विया ने कहा मुझे लग रहा है कि मुझे सुसाइट कर लिनी चाहिए उसकी मदर उसपर गुस्सा हो जाती है कहती है अगर तुमने ऐसा क्या तो जिन्दा में तुम मार डालूंगे मदर कलाजी के रात में जब लुईस घर पर आया तो उसकी मदर उस पर बहुत जादा गुस्सा थी वो पुछती है तुम सिल्विया को कब से डेट करे हो वो से उसके साथ नहीं देखना चाहती लुईस ने कहा कि मैं उसे शादी करने वाला हूँ मदर इस पर बहुत जादा गुसा होगी वो उसे कहती है कभी भी इसको लेकर बात मत करना मदर ने लुईस के फादर से बात की सारी सिचुएशन समझाए लुईस के फादर कहती है कि मुझे इन सब चीज़ों में इन्वाल मत करो अब मदर को लगता है कि उसे कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा उसका इनर्वियर का ब्रैंड है तो बहुत सारे मॉडल आया करते थे उसमें से एक मॉडल को उसने चूस किया उसके घर पर बहुत जाती है उसे कहती है मेरे बास तुमारे लिए काम है बैसे तो तुमारी स्कील से ये बहुत ही इजी हो जाएगा इस मॉडल का नाम था राउल वो जाती थी कि राउल जाकर सिल्विया को सिड्यूस करे वो फिर राउल के चक्कर में लुईस का पीचा छोड़ देगी इस काम के लिए बहुत सारे पैसे भी उसे देने वाली है वेसो की वज़े से राउल भी इस बात के लिए मान जाता है वो फिर राउत में सिल्विया के घर बर पहुचा सिल्विया के बास बहुत सारे पीच्स थे तो उसका एक पीच उसने फ्री कर दिया उसे डारेकली रोड पर छोड़ देता है सिल्विया जब उसका आवाज सुनती है तो उसे बचाने के लिए बाहर आई पर राउल उसे बचाने की कोशिश कर रहा था पिक रस्ते पर आ गया था राउल ने बहुत ट्राय किया और उस पिक को बचा लेता है सिल्विया ग्रेटफूल थी तो राउल कहता है क्या तुम मुझे बियर भी ओफर नहीं करोगी सिल्विया ने उसे बियर बाहर इला कर दी वो कहता है क्या मैं अंदर नहीं आ सकता सिल्विया ने का कि मेरा एक बॉइफ्रेंड है मैं उसके साथ शादी करने वाली हूँ राउल उसे फ्लर्ट करकर कहता है मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता पर सिल्विया ने कहा कि मुझे पड़ता है वो उसे थोड़ सा छेड़ कर फिर यहां से चला जाता है अगली दिन जब सिल्विया घर जा रही थी तो रस्ते में उसे फिर से मिलता है सिल्विया उसे बात नहीं करना चाते थी पर उसे फ्लर्ट करना और छोड़ता ने तो गुसे में वहाँ से चली गई आज रात लुइस और सिल्विया एक लब में आय हुए थे लुइस ज़रा टेंशन में था सिल्विया को लेकर वो अपनी फैमिली को किस तरीके से बता है यही पर डांस करती करते सिल्विया ने रावल को नोटिस किया वो उसे ही देख रहा था तो ज़रा अनकमफ़टेबलो कि लुइस से कहती है मुझे यहाँ से निकलना है लुइस कहता है कि अभी तो हमाएं थोड़ा सा टाइम रुख जाते है सिल्विया फिर अपने फ्रेंड के साथ वाश रूम गई वो ही पर उसका पीछा करते करते रावल पोच गया वो डारेक्ट लिए उसे किस कर लेता है उसने उसे कहा कि तुम मुझे बहुत पसंद हो इसके बाद वो चला जाता है सिल्विया उस पर बहुत जादो गुस्सा थी सारा गुस्सा हैं लुइस पर निकालती है कहती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ पर फिर भी तुम अपनी मदर को पता नहीं सकते है लुइस ने उसे समझाया कि मेरे पास एक बिजनिस प्लान है यह मैं फादर को दिखाऊंगा और उसके बाद में सब कुछ चीज़ें उनने समझा दूँगा लुइस का प्लान था यह डॉग्स के लिए वो इनर वेर बनाया जब वे फादर को बताता है तो फादर इसे थोड़ा भी सिरेसली लेते नहीं अब उसका ब्लान फेल हो गया तो सिल्विया के बारे में उन्हें हो कुछ भी बता नहीं पाता आजरा डिस्टब होकर वो फिर से सिल्विया की मदर के पास आया हुआ था उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था पर सिल्विया की मदर उसे मना करती है वो बहुत ही परसिस्टन था तो फाइनली हो मान गई नेकसिन में हम राउल और उसके फ्रेंड को देखते है उन्हें बुल फाइटिंग बहुत अच्छी लगती थी ये किसी और डेंजरस लोगों के ग्राउंड पर चले गए इस गेम को एंजॉय करते है थोड़े टाइम बात वो लोग यहाँ पर आ गए थे वो बहुत जाता गुसा थे इन पर गन भी चला रहे थे राउल और उसके फ्रेंड ने कुछ भी कपड़े नी पहने और वेसे ही वहाँ से वो भाग गये सिल्वया का घर पास था तो यहाँ वो आ जाते है राउल ने उसे हेल्प करने के लिए कहा वो ने कपड़े विकरा देती है राउल ने कहा मेरे पेर गंदे हो गया है प्लीज मुझे थोड़ी सी हेल्प कर दो वो उससे फिर से फ्लेट करने लगया था तो सिल्वया उसे घर से बाहर निकाल देती है बाहर से राउल ने फिर से उसे आवाज लगाई कहा तुम मुझे बहुत पसंद हो उसके persistence से सिल्वया ने भी अब हस दिया था राउल में उसे राउल के ही सपने आते है अब निकसिन में हम राउल को लुईस की मदर से मिलता हो देख सकते है लुईस की मदर प्रोग्रेस के बारे में पूछ रही थी राउल कहता है कि सिल्विया बहुत प्रिटी है शायद मैं उसे लाइक करने लग जाओ लुईस के मदर को भी राउल बहुत अच्छा लगने लग गया था वो उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी वह राउल उसे मना करता है लुईस की मदर ने कहा तुम्हें में बहुत सारे पैसे दूँगी राउल को भी एक नई बाइक चाहिए थी तो बाइक के लिए लुईस की मदर के साथ वो इंटिमेट हो गया नेकसिन में हम देखते हैं कि लुईस और उसके फादर बात कर रहे थे लुईस के फादर ने कहा कि तुम्हें अपनी मदर से बात करने चाहिए सिल्वया एक बहुत अच्छी लड़की है इस तरीके से तुम उसे जाने नहीं दे सकते है मदर के घर पर आने के बाद तो लुईस ने उससे बात करने की कुशिश की पर मदर कहती है कि उस लड़की का नाम भी मेरे सामने मतला ना नेकसिन में सिल्वया जब घर आ रही थी तो राउल अपनी बाइक पर उसका पीछा करता है कहता है मैं तुम्हें घर चोड़ सकता हूँ सिल्वया उसे मना करती है वो कहता है जब तब तुम घर पर पहुचोगी तब तक मैं इस बाइक से 100 चक्कर लगा सकता हूँ सिल्वया मानती ने तो बार-बार चक्कर वो लगाने लग जाता है सिल्वया की छोटी सी सिस्टर जो घर के बाहर खेल रही थी उन्होंने नोटिस किया ये बाइक देखने के लिए घर के बाहर आई और उनके पास एक पीक था ये पीक उनके हाद से छूट कया और रस्ते पर आ जाता है राउल बहुत स्पीड में था पीक को बचाने के लिए उसने टरन लिया और उसका एक्सिटेंट हो जाता है सिल्विया भी भागते भागते राउल के पास आई उसका खैल रखती है जल्दी से वह होस्पिटल में लेकर जाती है उसने अब रियलाइस किया कि राउल को कुछ हो जाए ये आईडिया भी वह इमेजिन नहीं कर सकती है उसे वह प्यार करने लग गई थी लुईस उसके लिए कुछ भी कमिटमेंट नहीं दिखा था अपनी मदर से बाद नहीं कर पा रहा तो उस पर वो गुस्सा थी अब सिल्विया को लगता है कि राउल से प्यार करती है तो जब वो लुईस से मिली तो उसे कह देती है इसायद हम दोनों एक साथ नहीं रह सकते उसने उससे ब्रेक अप कर लिया लुईस इस बात से बहुत डिस्टर्ब हो जाता है वो इस बात को मानने के लिए रेडी नहीं था वो बहुत ज़्यादा हर्ट हो गया यहाँ पर बारिश आने लग गई थी और वेसे ही सिल्विया राउल के पास पहुची है उसे वो गले लगा लेती है लुईस फिर से सिल्विया को मनाने के लिए आया हुआ था उसने सिल्विया और राउल को एक साथ देख लिया वो बहुत ज़्यादा गुस्ता हो जाता है वो जब घर पर आया तो उसकी मदर नोटीस करती है कि बहुत ही डिस्टरब है लुइस मदर से कहता है कि सिल्विया अब किसी और के साथ है रात में लुइस फिर से सिल्विया के पास आया पर सिल्विया राउल के साथ थी का पीचा करते गरते उसकी मदर भी उसके पास आ गई थी लुस की मदर भी सिल्विया और राउल को एक साह देखती है और वो जेलेस होगी क्योंकि वो राउल को लाइक करने लग ज़िए लुइस अपनी मदर से कहता है कि यह सब बहुत गलत है सिल्विया मेरे बेटे से प्रिग्नन्ट है मदर कहती कि मैं जाकर उसे बात करती हो उसने जाकर सिल्विया से खा तुम किसी और के साथ कैसे रह सकती हो तुम मेरे ग्राइंड चाइल की मदर हो वो उसे सब को सच बता देती है कि राउल उसके साथ था सिर्फ पैसों के लिए लुईस भी रो रो कर सिल्विया को बनाने की कोशिश कर रहा था उसे जब पता चला कि उसकी मदर ने क्या किया है तो कहता है तुमने मेरी जिंदगी बरबात कर दी अगले दिन लुईस की मदर राउल से मिलने के लिए आए तो कहती है कि अब तुम सिल्विया से मिलना मत राउल कहता है कि जब भी मेरा मनो मैं उससे मिल सकता हूँ अब मैं उससे लाइक करता हूँ लुईस की मदर कहती है क्या तुम्हें पता है इस सिल्विया प्रेगनन्ट है राउल को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था लुईस की मदर ने का कि तुम्हारा सिल्विया से जो भी प्यार है वो सच नहीं अगर तुमने उसे छोड़ दिया तो मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगी राउल को हमेशा से एक Mercedes चाहिये थी तू लुइस के मदर ने का कि अगर तुम उसे छोड़ देते हो तुम्हें मरसेडिस दे दूंगी राउल भी इस बात के लिए मान जाता है लुईस की मदर और राउल यही पर इंटिमेट होने लग जाते है नेकसिन में हम देखते हैं कि लुईस बहुत जादा डिस्टब था और सिल्विया की मदर के पास फिर से आया सिल्विया की मदर उसे कोई भी रिलेशनशिप रखने के लिए मना कर देती है लुईस कहे कर गया था कि वो राउल को मार डालेगा सिल्विया उन दोनों को ढूणने की कोशिश करती है पर ढूणनी पाती है वो फिर डारेक्ली लुईस के फादर के पास आये सारी सिचुएशन उन्हें समझा देती है कहती है कि प्लीज लुईस को रोक लो मुवी में हमने देखा था कि फादर ने लुईस से कहा था इस सिल्वा एक बहुत अच्छी लेड़ किये उसे तुम जाने मत देना अब हमें पता चलता है कि फादर एक्चुल में सिल्विया को लाइक करते थे वो डारेक्ली इसे किस करने लगते है निक्सिन में लुईस राउल को ढूंटे ढूंटे एक जगा पर बहुचा यहाँ पर हो देखता है कि राउल उसकी मदर के साथ था यह देखकर इन दोनों में बहुत फाइट हुई दोनों ने एक दुसरे पर हमला किया और इस हमले में लुईस की डेथ हो जाती है राउले देखकर बहुत परश्टा है लुईस की मदर बहुत रोती है रिग्रेट करती है कि उसने ऐसा क्यों किया सारे लोगों ने बहुत परश्टावा किया सिर्फ थोड़ी सी खुशी के लिए उनकी लाइफ से एक इंपोर्टन परसन चला किया आज की मूवी सुसाइटी में जो भी अफेर्स होते है ये कितने अफसर्ट है इस पर एक बड़ा सा कमेंड करती है अगर हम इसे अबजेक्टिवली देखे तो इस मूवी की तरह इनमें कोई भी सेंस नहीं ये हमें बता कर जाती है तो आज का वीडियो हम यहीं कतम करते है अगर आपको एक्स्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आद रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये